प्रिय व्यूअर्स, यह SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन upsc और स्टेट पीसीएस से संबंधित पाँच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ दिए जाएँगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों को। पहले प्रश्न को देखिए। बैसाख के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भगवान बुद्ध के जन्म, ज्ञान एवं मृत्यु के कारण इसे विश्व भर में बौद्धों का सबसे पवित्र दिन माना जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 1999 में इसे अंतर्राष्ट्रीय बैसाख दिवस के रूप में मान्यता प्रदान की थी। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। क्या होगा इसका सही उत्तर? ऑप्शन सी। व्याख्या से इसको डिटेल में समझते हैं। बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर संस्कृति मंत्रालय तथा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ द्वारा एक अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में भारत के प्रधानमंत्री द्वारा मुख्य भाषण दिया जाएगा। बैसाख को बुद्ध पूर्णिमा या बुद्ध दिवस के रूप में भी जाना जाता है। यह विश्व भर में बौद्धों का सबसे पवित्र दिन है। यह दिन बौद्ध धर्म के संस्थापक भगवान बुद्ध के जन्म, ज्ञान एवं मृत्यु की याद दिलाता है, जिसके बारे में कहा जाता है कि यह सब एक ही दिन हुआ था। बैसाख को वैशाख महीने की पूर्णिमा के दिन मनाए जाने के कारण भारत में बुद्ध पूर्णिमा के रूप में जाना जाता है। मानवता के विकास में बौद्ध धर्म के योगदान को स्वीकार करने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 1999 में संकल्प द्वारा इसे अंतर्राष्ट्रीय बैसाख दिवस के रूप में मान्यता प्रदान की थी। इसीलिए कथन एक और दो दोनों सही है और इसका सही उत्तर क्या था? ऑप्शन सी। दूसरे प्रश्न को ध्यान से देखिए। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? यह एक वैधानिक निकाय है जिसकी स्थापना प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 के तहत की गई थी तथा इसका अध्यक्ष केवल वित्त मंत्रालय का सचिव होता है। नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर है ऑप्शन ए। इस प्रश्न की व्याख्या को देखते हैं। हाल ही में वित्त एवं कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय द्वारा भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के बारहवें वार्षिक दिवस का आयोजन किया गया है।
इसका गठन प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 के प्रावधानों को लागू करने तथा कारोबार में प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने एवं उन गतिविधियों पर रोक लगाने के लिए किया गया है जिनका देश में प्रतिस्पर्धा के परिवेश पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग एक वैधानिक निकाय है जिसकी स्थापना 14 अक्टूबर 2003 को एक प्रतिस्पर्धा नियामक के रूप में की गई थी। वस्तुतः वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक उदारीकरण के आलोक में प्रतिस्पर्धा तथा निजी उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए इसकी आवश्यकता महसूस की गई थी। इसका अध्यक्ष भारतीय प्रशासनिक सेवा का कोई अधिकारी या सचिव होता है और इसीलिए कथन एक सही है जबकि कथन दो गलत है और इसलिए इसका सही उत्तर क्या था? ऑप्शन ए। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। सुपर मून के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे अधिक निकट होता है तो इसे सुपर मून कहते हैं तथा इस घटना को अपोगी भी कहा जाता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर चुनिए, क्या होगा? ऑप्शन ए। इसकी व्याख्या को देखते हैं। सुपरमून की खगोलीय घटना तब होती है जब चंद्रमा पृथ्वी से सबसे निकट होता है। सुपरमून नाम वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में रिचर्ड नोल ने दिया था। इस दौरान चंद्रमा 14% अधिक बड़ा और 30% अधिक चमकीला दिखाई देता है। इस घटना को पेरिगी मून भी कहा जाता है। वहीं जब चंद्रमा पृथ्वी से सबसे दूर हो तो इस स्थिति को अपोगी कहते हैं। विदित है कि वर्ष 2021 में सुपरमून की पहली घटना अप्रैल में हुई थी। 26 मई को इस वर्ष की दूसरी सुपरमून की घटना हुई है और इसीलिए कथन एक सही है जबकि कथन दो गलत है और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए। चौथे प्रश्न को देखिए ध्यान से। लक्षद्वीप विकास प्राधिकरण विनियमन 2021 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह सरकार और उसके सभी नियमों को प्रत्यक्ष हस्तक्षेप करने के लिए व्यापक शक्तियां प्रदान करने के संदर्भ में प्रस्ताव प्रस्तुत करता है। इसके तहत विकासात्मक कार्यों के लिए द्वीपवासियों को उनकी संपत्ति से बेदखल या स्थानांतरित किया जा सकता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, यानी कि उपरोक्त दोनों कथन ठीक है। व्याख्या को देखिए। लक्षद्वीप विकास प्राधिकरण विनियमन 2021 सरकार और उनके सभी निकायों को प्रत्यक्ष हस्तक्षेप करने के लिए व्यापक शक्तियां प्रदान करने के संदर्भ में प्रस्ताव प्रस्तुत करता है।
इसके तहत प्रशासक को यह शक्ति प्राप्त होगी कि वह नगर निर्माण अथवा अन्य विकासात्मक कार्यों के लिए द्वीपवासियों को उनकी संपत्ति से बेदखल या स्थानांतरित कर सकेगा। यह मसौदा सरकार को अपने विनियमन के तहत प्रदान की गई विकासात्मक गतिविधियों के लिए किसी भी भूमि को चुनने का अधिकार देता है। भूमि का चुनाव करने के बाद सरकार अपने अनुसार भूमि का उपयोग कर सकती है, अर्थात इसके लिए भूमि के मालिक की मंजूरी की आवश्यकता नहीं होगी। यह सार्वजनिक उद्देश्य के नाम पर ली गई आवश्यक भूमि होगी। यह मसौदा कई प्रकार की चिंताओं को जन्म देता है, क्योंकि इन विकासात्मक गतिविधियों में खनन, सार्वजनिक भवन निर्माण तथा इंजीनियरिंग सहित कई निर्माण गतिविधियों को शामिल किया गया है। इसमें यह भी कहा गया है कि किसी भी कानूनी कार्रवाई में विकास योजनाओं को मंजूरी मिलने के पहले या बाद में कोई पूछताछ नहीं की जाएगी। इस मसौदे का व्यापक रूप से विरोध किया जा रहा है, क्योंकि इसे रियल स्टेट लॉबी द्वारा प्रेरित तथा द्वीपवासियों के हितों के विरुद्ध माना जा रहा है। और इसीलिए दोनों ही कथन ठीक हैं और सही उत्तर क्या था? ऑप्शन सी। बढ़ते हैं आज के अपने अंतिम प्रश्न की ओर। हाल ही में ताप विद्युत संयंत्रों में वायुमास के प्रयोग से जुड़े राष्ट्रीय मिशन की स्थापना का निर्णय लिया गया है। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसका उद्देश्य पराली से होने वाले प्रदूषण की समस्या का समाधान करने तथा ताप विद्युत उत्पादन के कार्बन फुटप्रिंट को कम करना है, या इसे नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है तथा इसकी अवधि न्यूनतम पाँच वर्ष की होगी। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन, डी उपयुक्त सभी। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। व्याख्या से इसको समझते हैं। विद्युत मंत्रालय ने पराली जलाने से होने वाले वायु प्रदूषण की समस्या का समाधान करने तथा ताप विद्युत उत्पादन के कार्बन फुटप्रिंट को कम करने के लिए कोयला आधारित ताप विद्युत संयंत्रों में वायुमास के प्रयोग से एक राष्ट्रीय मिशन स्थापित करने का निर्णय लिया है। यह देश में ऊर्जा संबंधी बदलाव एवं स्वच्छ ऊर्जा स्रोतों की ओर बढ़ने के लक्ष्यों को हासिल करने में सहायक होगा। यह मिशन राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम में भी योगदान देगा। इस मिशन की अवधि न्यूनतम पाँच वर्ष की होगी। इस मिशन के निम्नलिखित उद्देश्य होंगे, उन पर नजर डालते हैं। ताप विद्युत संयंत्रों से कार्बन न्यूट्रल विद्युत उत्पादन के लिए को फायरिंग के स्तर को वर्तमान के पाँच प्रतिशत से बढ़ाकर उच्च स्तर पर ले जाना है। वायुमास पेलेट में सिलिका क्षार की अधिक मात्रा को संभालने के लिए बॉयलर डिजाइन में अनुसंधान एवं विकास गतिविधि शुरू करना।
बायोमास पेलेट एवं कृषि अवशेषों की आपूर्ति श्रृंखला में बाधाओं को दूर करने तथा विद्युत संयंत्रों तक इसके परिवहन की सुविधा देना, बायोमास को फायरिंग में नियामक मुद्दों पर विचार करना। इस मिशन में विद्युत मंत्रालय के सचिव की अध्यक्षता में एक संचालन समिति गठित होगी, जिसमें पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय आदि के प्रतिनिधि शामिल होंगे। सीईए सदस्य कार्यकारी समिति के अध्यक्ष होंगे। साथ ही एनटीपीसी प्रस्तावित राष्ट्रीय मिशन में रसद और बुनियादी ढांचागत सहायता प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे और इसीलिए कथन एक और तीन सही है, जबकि कथन दो सही नहीं है। इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी।